इंपॉर्टेंट आर्टिकल होगा यहाँ पर, बात की जा रही है इंडिया और मालदीव के रिलेशन के बारे में। कभी भी किसी इंसान के साथ में अपनी इतनी मत बिगाड़ो कि भाई कल को चलकर उससे हेल्प मांगते हुए भी आपको शर्म आए। हमारे देश को मालदीव से बाहर निकालने के लिए मालदीव के अंदर से इंडिया आउट कैंपेन चलाया जाता है। अभी इनके ऊपर में इतनी उधारी है तो ये लग रहा है कि ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई Economic Crisis में हमारी हेल्प कर दो। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा इंडिया और मालदीव के बारे में कुछ लिखने के लिए आ जाए तो समझिएगा। हमने यहाँ पर high impact community development project चलाए सपोर्ट करने के लिए, 100 मिलियन रुपया दिए इनको। इसी के साथ में सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया हम लोगों ने यहाँ पर, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाए, एकेडमिक कोलेब्रेशन किया इनके साथ में, ताकि इंडिया और मालदीव के रिलेशन को आगे लेकर चल सके। इंपॉर्टेंट आर्टिकल होगा यहाँ पर, बात की जा रही है इंडिया और मालदीव के रिलेशन के बारे में। कभी भी किसी इंसान के साथ में अपनी इतनी मत बिगाड़ो कि भाई कल को चलकर उससे हेल्प मांगते हुए भी आपको शर्म आए। ये हर एक उस इंसान के लिए है जो कि कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन में तो स्ट्रांग नहीं है, पर फिर भी बातें ऐसी ऐसी फेंक देता है जिसकी कुछ हद नहीं है। हमारे देश को मालदीव से बाहर निकालने के लिए मालदीव के अंदर से इंडिया आउट कैंपेन चलाया जाता है। वहां से हमारे देश के खिलाफ में नेगेटिव इमेज क्रिएट की जाती है अपने देश के अंदर में, और वो भी उस देश के बारे में जिस देश के ऊपर में ये काफी हद तक डिपेंडेंट है। ठीक है, अगर ध्यान से आप लोग देखोगे ये है हमारी कंट्री, और थोड़ा सा भी नीचे आओगे आप लोगों को देखने को मिलेगा मालदीव। मालदीव की कैपिटल है माले, और ये चिट्टी चिट्टी सी जो आप लोगों को दिख रही है ना, ये देश है मालदीव। मतलब आइलैंड में बटा हुआ ये एक देश आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी कंडीशन क्या हुई है यहाँ पर, अभी इनके ऊपर में इतनी उधारी है तो ये लग रहा है कि ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई Economic Crisis में हमारी हेल्प कर दो। ये वो इंसान है जिसने सबसे ज्यादा कैंपेन किया था हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ अपने देश के अंदर में। इन्होंने इंडिया आउट कैंपेन अपने देश के अंदर में चलाए। ये अपना जैसे नहीं यूपीएससी में सिलेक्शन ले लिया और यूपीएससी में सिलेक्शन होते ही झंडे उठाकर भाई साहब घूमता है, भाई साहब ये हो गया वो हो गया, तो ये पूरा झंडा उठाते ही अपना सिलेक्शन लेते, यानी कि इलेक्टेड होते ही प्रेसिडेंट सीधे चाइना के पास में गए अपना झंडा लेके कि हम तुम्हारी गोद में बैठेंगे। तो चाइना ने थोड़ी देर के लिए तो गोद में बैठा, पर लेकिन लग गया कि इस इंसान की गोद में बैठने का कोई फायदा नहीं है, आखिरी में गोद में बैठना पड़ेगा भारत की। क्यों? क्योंकि चाइना कहां और भाई साहब भारत है यहाँ, और इसी के साथ में तो पड़ोसी को एक हद तक ही आप लोग बेसिकली कहीं ना कहीं गुस्सा कर सकते हो, उससे ज्यादा करोगे तो भाई साहब पूरी जिंदगी दुश्वार हो जाएगी, छोड़कर जा नहीं सकते क्योंकि घर बन चुका है वहां पर। तो अभी कंडीशन क्या है मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाता हूँ। अभी मालदीव के अंदर में कंडीशन जो है वो काफी खराब है। मालदीव आज की डेट में कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज्यादा उधारी लिए बैठा है, तो चाह रहा है कि डेट सपोर्ट मिले यहाँ पर इसको भारत से, अभी मिला नहीं है। और currency swap agreement को लेकर भी यहाँ पर ये बातें कर रहे हैं, जिससे हम लोग इनको सपोर्ट प्रोवाइड कराएंगे अपने देश के अंदर से।
इनकी जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। मतलब कहने का है कि मेरे पास में सौ रुपए हैं, पर लेकिन भाई साहब सौ में से साठ रुपए उधारी लिए घूम रहा हूं मैं। तो यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये कंडीशन है आज की डेट में मालदीव की। तो मालदीव ऐसी सिचुएशन में बैठा हुआ है, पर लेकिन आप लोग ये बोल सकते हैं कि हमको इसकी हेल्प करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, तो हम हेल्प करेंगे, ये बात आप लोग ध्यान रखना। रीजन क्या है? रीजन ये कि इंटरनेशनल लेवल पर आप लोगों को ना कोई परमानेंट दुश्मन है, ना कोई परमानेंट दोस्त है, और खासकर पड़ोसियों को तो साथ में लेकर चलना ही पड़ेगा। तो इसलिए भारत हमेशा से हेल्प करता हुआ नजर आता है। जैसे उदाहरण के तौर पर बताता हूं, इंडिया और मालदीव जब तक यहाँ पर ये भाई साहब Muizzu साहब नहीं आए, इससे पहले हंड्रेड मिलियन ये मालदीव की करेंसी का याद रखिएगा रुपया है, जैसे हमारी करेंसी रुपी है, इनकी रुपया है, ठीक है। तो याद रखना यहाँ पर हमारी करेंसी ज्यादा ताकतवर है इनकी करेंसी के कंपेयर में। यानी कि यहाँ से अगर आप लोग लेकर जाते हैं पांच रुपए, खासकर मतलब पांच रुपए कह रहा हूं, एक रुपया, तो मालदीव के अंदर में आप लोग लगभग वो पांच रुपए हो जाते हैं। जैसे डॉलर को कंपेयर करते हो ना, हम लोग यहाँ से अगर लेकर जाएंगे अस्सी रुपए, तो वहां पर हम लोग को एक डॉलर मिलेगा। तो यानी कि वो कंट्री हमारे लिए महंगी हो जाती है। पर लेकिन अगर यहाँ से लेके जाओगे आप लोग एक रुपया, तो मालदीव के आप लोग को पांच रुपये के करीब मिल जाएंगे। तो इससे हम लोग वहां पर एक तरीके से लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। इसीलिए लोग अक्सर मालदीव घूमते हुए नजर आते हैं कई बार कि खर्चा आप लोग को ज्यादा नहीं देखने को मिलता है, कम पैसा लेकर भी आप लोग लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। समझ में आ गया? तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो कई सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा इंडिया और मालदीव के बारे में, कुछ लिखने के लिए आ जाए तो समझिएगा। हमने यहाँ पर high impact community development project चलाए सपोर्ट करने के लिए, हंड्रेड मिलियन रुपया दिए इनको। इसी के साथ में सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया हम लोगों ने यहाँ पर, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाए, एकेडमिक कोलेब्रेशन किया इनके साथ में, ताकि इंडिया और मालदीव के रिलेशन को आगे लेकर चल सके। पर लेकिन ये कहानी स्टार्ट यहीं से नहीं होती है, मैं आप लोगों को थोड़ा सा बैक एंड में लेकर चलता हूँ। इंपॉर्टेंट बात क्या है इंडिया और मालदीव के रिलेशन के बारे में। हिस्टोरिकली अगर आप लोग उठाकर देखोगे यहाँ पर, तो मालदीव की और इंडिया के बीच में अच्छे खासे रिलेशन है, एथनिक रोल पर भी, मतलब एक तरीके से आप लोग ये बोल सकते हो कि जातीय, भाषीय, संस्कृति, धार्मिक और खासकर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ से काफी अच्छे रिलेशन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, कल्चर से रिलेटेड भी आप लोगों को। इंडिया जो है वो फर्स्ट कंट्री था दुनिया के अंदर में जब मालदीव आजाद हुआ उन्नीस सौ पैंसठ में, तो हमने बोला बधाई हो, नया देश पैदा हुआ है, क्योंकि उससे पहले कंट्रोल भाई साहब दुनिया में आप लोगों को पता है कि कौन कर रहा था। तो उस टाइम पर हमने सबसे पहले बोला, जैसे नहीं बांग्लादेश जब बना था नाइनटीन सेवेंटी वन में, तो सबसे पहला देश कौन था बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज करने वाला, वो था भूटान। हम भी पीछे नहीं थे, एक दो मिनट पीछे बोल सकते हैं। हम लोगों ने पहले इसलिए नहीं किया ताकि दुनिया वाले चिढ़ ना जाए कि भाई अपने आप ही <laughs> बोल कर चलिए जो भी है वो फिर अलग माहौल बन जाता है। पॉलिटिकल अगर रिलेशन के बारे में बात करें, दोनों country South Asia Association regional cooperation का पार्ट है, ठीक है, नेम का पार्ट है, यहाँ पर मिलकर काम करते हैं मल्टीलेटरल एरिया के अंदर में, यूएन और कॉमनवेल्थ के अंदर भी, तो हम लोग अच्छे से काम करते हैं। स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के बारे में अगर बात करूं मालदीव को टोल गेट बोला जाता है इंडियन ओशन के अंदर में, यानी कि इंडियन ओशन के अंदर में जो एंट्री करता है, जैसे नहीं टोल पर आप लोग टोल देकर जाते हो, ऐसे ही मालदीव को टोल गेट की तरीके से देखा जाता है। इंडियन ओशन मालदीव के अंदर अगर बात करूं, आर्कियोपेलिगो है बहुत सारे। आर्कियोपेलिगो क्या होता है, ये ऐसे आप लोग इनको द्वीप समूह बोल सकते हैं जो कि कहीं ना कहीं ज्वालामुखी फटने से, खासकर समुद्र के अंदर से यहाँ पर ये जनरेट हुए हैं। तो इसी मिट्टी पर बना हुआ आप लोगों को यहाँ पर मालदीव देखने को मिलेगा। ये ये जो मालदीव है ऐसी मिट्टी पर आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये आप लोग समझ सकते हैं कि एक आइलैंड कंट्री है इस तरीके से। ट्रेड के मामले में अगर आप लोग बात करते हैं तो इनके साथ में हमारा जो ट्रेड है वो एग्रीमेंट स्टार्ट होता है 1981 में, और आज की डेट में काफी हद तक हम लोग इनको सपोर्ट करते हैं। इवन लाइन ऑफ क्रेडिट भी यहाँ पर देते हैं इनको, जैसे 800 मिलियन का दिया था। इसका मतलब क्या होता है लाइन ऑफ क्रेडिट का? इसका मतलब होता है कि हम लोगों ने इनके लिए पैसा रख दिया है, इसमें से पैसा निकालिए, आप लोग जितना पैसा यूज करेंगे, 800 मिलियन का दे दिया हम लोगों ने, इसमें से मान लीजिए आपने 1 मिलियन इस्तेमाल किए तो उसी पर ही इंटरेस्ट देना है। 1 मिलियन फिर से उसमें आ गया तो आप लोगों को इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। तो मतलब इस तरीके से होता है कि आप लोगों को पैसा तो दे दिया है, यूज करते रहो, उसी पे इंटरेस्ट देते रहो, तो फायदा रहता है देश को। इस तरीके से लाइन ऑफ क्रेडिट वो मांग लेते हैं, ठीक है। इंडिया ने यहाँ पर अगर बात करें, पॉजिटिव बैलेंस ट्रेड लेकर चलता है मालदीव के साथ में, और फोर्थ लार्जेस्ट इंपोर्टर है सोर्स फ्रॉम द मालदीव अगर बात करें यहाँ पर, आफ्टर यहाँ पर यूएई, चाइना और सिंगापुर। तो इतने अच्छे रिलेशन है मालदीव के साथ में। हिस्ट्री अगर उठाकर देखोगे तो इसको जरूर याद रखना। मालदीव के अंदर में तख्ता पलट करने की कोशिश की गई थी यहाँ पर, उस टाइम पर यहाँ पर इंडिया के द्वारा हेल्प प्रोवाइड कराई गई थी। मालदीव के जो लीडर थे यहाँ पर अब्दुल्ला, अब्दुल्ला इनका नाम था यहाँ पर लुत्फी, ठीक है। तो यहाँ पर इनको असिस्ट किया गया था यहाँ पर। उस टाइम की बात की जा रही है जब यहाँ पर आप लोगों को पता है कि तमिलनाडु जो तमिलियन कम्युनिटी है यहाँ पर आप लोगों को पता है उस टाइम पर काफी बुरे मुद्दे चले थे, उसी सिचुएशन की बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो। तो यहाँ पर काफी बुरी कंडीशन थी, एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को थ्रू आउट करने की कोशिश की जाती, तो ऑपरेटर्स ऑपरेशन कैक्टस चलाया गया था इनकी हेल्प करने के लिए जब इन्होंने हेल्प मानी थी। ये तो पुरानी बात होगी। रिसेंट की अभी ऑपरेशन नीर चलाया था जब मालदीव के अंदर में फायर ब्रोकआउट होता काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर इनके सीवेज और वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर में, तो इंडिया ने काफी अच्छे लेवल पर इनकी हेल्प की थी उस टाइम पर भी। तो हम लोग एज ए दोस्त के तौर पर हमेशा इनके साथ में खड़े हुए मिलेंगे यहाँ पर, ये समझ सकते हैं। पर लेकिन दिक्कत क्या निकल कर आती है भाई, किसी इंसान को अगर हद से ज्यादा इज्जत दे दो और हद से ज्यादा सपोर्ट दे दो, ठीक है, आप लोगों ने अक्सर सुना ही होगा कि अक्सर इंसान जो है अगर उससे खाने खाना अगर उसको थाली में हद से ज्यादा दे दो तो खाने को, और प्यार का भी ऐसा ही है दुनिया में, अगर किसी को हद से ज्यादा आप लोग प्यार दे दो वो उसको छोड़कर चला ही जाता है, वो ग्रांटेड लेने लगता है। आप लोगों ने ये चीजें फील की होगी, किसी इंसान को आप लोग जरा उसको सारी चीजें सपोर्ट प्रोवाइड कराते रहो, पर लेकिन वो क्या करेगा, उसकी इज्जत नहीं करेगा। इसलिए माँ बाप की अक्सर इज्जत नहीं होती है। आप लोगों ने कई बार देखा होगा, लगता है कि हद से ज्यादा प्यार करते हैं बच्चों से, और कई बार बच्चे उनको कैसे करते हैं, उन्हीं माँ बाप को ले जाकर बाद में वृद्ध आश्रम में ले जाकर छोड़ देते हैं। तो इसलिए हद से ज्यादा बच्चों की प्यार भी कहीं ना कहीं बिगाड़ता हुआ नजर आता है, इसलिए यहाँ पर कई बार दिक्कतें देखने को मिलती है। पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी रहती है। यहाँ पर इनकी कहानी ऐसी है कि सरकार भाई साहब धड़ल्ले से बदलती है। यहाँ पर मोहम्मद नसीद थे पहले, जिनके ऊपर में टेररिज्म के चार्ज लगाए गए और पॉलिटिकल क्राइसिस हो गया, ये हमारे बड़े सपोर्ट में थे यहाँ पर। इनके लीडर बड़ी जल्दी जल्दी चेंज होते हुए आप लोगों को यहाँ पर नजर आते होंगे। इसके बाद में मोहम्मद के बाद में एक और इंसान आए यहाँ पर, फिर उन्होंने हरकतें की, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तो फटाफट गवर्नमेंट चेंज होती रहती है। रेडिकलाइजेशन काफी ज्यादा है, कई बार तो टेररिस्ट एक्टिविटी ग्रुप जैसे कि इस्लामिक स्टेट, जो खासकर अगर बात करें पाकिस्तान बेस्ड जिहादिस्ट ग्रुप, ये कई बार हरकतें करते हुए नजर आते हैं। और मालदीव के अंदर में कई बार अटैक किए जाते हैं अगेंस्ट इंडिया, कहीं ना कहीं इंडिया के खिलाफ इंडिया आउट कैंपेन जैसे चलाए जाते हैं। रही सही कसर जो पूरी कर देता है वो करता है यहाँ पर चाइना। चाइना की एक पॉलिसी है जिसको बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल। ये हालांकि डॉक्यूमेंटेड पॉलिसी नहीं है, पर लेकिन ये बताया जाता है कि चाइना इंडिया को चारों तरफ से घेरने की कोशिश करता है, ठीक है। तो यहाँ पर स्ट्रिंग ऑफ पर्ल जो पॉलिसी है याद रखना ये कैसे है, जैसे पाकिस्तान के अंदर में ग्वादर पोर्ट पाक इसने खरीद लिया, मालदीव के अंदर में यहाँ पर माले के अंदर में, इसी के साथ में जो श्रीलंका के अंदर में आप लोगों को हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, ऐसे यहाँ पर बांग्लादेश के अंदर में चितगोंग, इसी के साथ में म्यांमार के अंदर में पोर्ट हो गया। मतलब चारों तरफ से इस तरीके से लाइन बना रहे हैं कि मोतियों की माला पूर रखी है आसपास में, ताकि भारत को कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि भारत ही एक ऐसा देश है इस एरिया में जो कि चाइना के सर पर अपना झंडा गाड़ सकता है। इसके अलावा कोई ऐसा देश नहीं है जो यहाँ पर इसको टक्कर दे सकता है। तो इसकी वजह से इनकी हरकतें आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसीलिए भारत भी भाई साहब हम पीछे थोड़ी ना रहेंगे जब तुम बदतमीजी काटोगे, मतलब तुम हमारे सर पर जो है आकर नाच रहे हो, भाई भंगड़ा तो हम भी करेंगे, ठीक है ना, तुम डांस करो हम भंगड़ा करेंगे। <laughs> और भंगड़ा पता है कैसा होता है <laughs> भाई तुम्हारी हालत खराब हो जाएगी। तो हमने भंगड़ा किया तो हम लोगों ने, तुमने तो मोतियों की माला बनाई, हमने डायमंड का नेकलेस बना दिया। तो हमने भी अलग अलग जहां जहां पोर्ट है, जैसे कि आप लोगों को पता है चाबहार पोर्ट ईरान के अंदर में, इसी के साथ में दुकम पोर्ट ये ओमान के अंदर में। अच्छा एक बात ध्यान रखना, ये पोर्ट के नाम जरूर याद रख लेना, क्योंकि कई सारे ऐसे क्वेश्चन देखे मैंने रिसेंटली, भाई साहब पोर्ट के नाम आप लोगों से मैच करने के लिए पूछे जाते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से। स्ट्रेटेजिक मतलब खासकर हमारी आर्मी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोग देखोगे, ठीक है। इसी के साथ में अजप्सन है, ये सेशल्स का है यहाँ पर, साबांग है इंडोनेशिया का, इसी के साथ में चेंगई है सिंगापुर का, वियतनाम के अंदर में वियतनाम पोर्ट, जापान के अंदर में और मंगोलिया के अंदर में। यहाँ पर भी हम लोग भी अपने पोर्ट बेसिकली इस तरीके से कनेक्ट करके चल रहे हैं, ताकि कल को चाइना अगर यहाँ पर बदतमीजी काटे तो फिर हम लोग यहाँ पर भाई साहब उसको उसके सही जगह पर पहुंचा दें, ठीक है। तो ये समझ सकते हैं। तो ये मुद्दा आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसी के साथ में यहाँ पर समझ सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये तो हो गया। बाकी हम लोग क्या करते हैं ये याद जरूर रखना, इक्वेरियन एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिलेगी, इंडियन और मालदीवियन मिलिट्री की एक साथ में आप लोगों को एक्सरसाइज नजर आती है। तो इसका मतलब है दोस्ती, तो यहाँ पर दोस्ती है पर लेकिन रियलिटी में वो दिखती नहीं है, ये चीजें आप लोग समझ सकते हैं। तो इसको लेकर अगर आप लोगों से पूछे, आप लोग बोलोगे ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल आपने क्यों बताया, क्या ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्वेश्चन देख लो आप लोग यहाँ पर।
बात की जाएगी what do you understand by the string of pearls, ठीक है। तो ये बोला गया यहाँ पर इसका इंपैक्ट क्या है भारत के अंदर में, और ब्रीफली आउटलाइन करना है step taken by India to counter this. तो यानी कि आप लोग सोचो यहाँ पर एग्जामिनर ने 2013 में क्वेश्चन कैसे पूछा कि स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स को आप लोग कैसे समझते हो और इसको काउंटर करने के लिए इंडिया ने क्या स्टेप लिए। तो डायमंड नेकलेस वाली बात अगर आप लोगों को देखने को मिलेगी तो हमारा इसको काउंटर स्टेप है वो यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोगों को दोनों को कंबाइन करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे आते हैं, तो इसको लेकर कंफ्यूजन में आप लोग मत आइएगा, क्योंकि क्वेश्चन जब इस तरीके से बनते हैं तो फिर लगता है कि यार कैसे चीजों को यहाँ पर लेकर चला जाना है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना। इसी के साथ में यहाँ पर एक और क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये बोला गया है, ये बोला गया कि discuss the political development in Maldives in the last two year, ये क्वेश्चन पूछा गया। शुड एक तरीके से आप लोग समझिए यहाँ पर क्या ये भारत के लिए कंसर्न का रीजन है। अभी आप लोगों को पता है कि इसराइल और ईरान की अगर लड़ाई होती है तो हमारे लिए कंसर्न का रीजन वो बन जाता है। इंटरनेशनल लेवल पर ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इसलिए यहाँ पर दुनिया में कुछ भी होता है, डिपेंडेंसी इतनी ज्यादा है आज के डेट में बाहर से इंपोर्ट करना, जिसकी वजह से दिक्कत निकल कर आती है। तो मैप बेस ही पता चल गया, हिस्ट्री पता चल गया, प्रेजेंट ही पता चल गया, क्या क्या मुद्दे चल रहे हैं। अब जो जो डेवलपमेंट यहाँ पे होगा, ये भारत के अंदर में आए, भारत क्या हेल्प करते हैं, बस वो डेवलपमेंट और ऐड करने हैं। तो इंडिया और मालदीव का इंटरनेशनल रिलेशन का पूरा चैप्टर आप लोगों का तैयार हो चुका है। सारे पॉइंट आप लोगों को बता दिए जो एग्जाम के अंदर में आप लोगों को लिखने हैं, और प्रीलिम्स के अंदर भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो उसके बारे में भी कंप्लीट टॉपिक अब आप लोगों के लिए यहाँ पर तैयार है, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। एक क्वेश्चन भी है अगर आप लोग अटेम्प्ट करना चाहते हैं यहाँ पर इसके बारे में पूरा डिटेल में कि India one of the first member है जिसने रिकॉग्नाइज किया था मालदीव को। जी हाँ, दोनों नेशन जो है वो फाउंडिंग मेंबर है साउथ एशिया एसोसिएशन के। जी हाँ, ऑपरेशन नीर जो है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएट किया गया मालदीव की हेल्प करने के लिए, जब फायर ब्रोक आउट हुआ माले के वाटर और सीवेज कंपनी के अंदर में। ये कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, one two two three one three या फिर ऑल ऑफ the above. तो आंसर आप लोगों को यहाँ पर डी देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से चीजों को तैयार करके चलना है, ठीक है। तो कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी, बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया, बाकी जो भी डेवलपमेंट होके बात करेंगे आने वाले टाइम में, ओके।